आपका पूर्पोस वागत आपके अपने यूटूप चैनलों के इसक्मार पर आज की वीडियो में हम लेकर रहा है यूपी बोर्ड इंग्लिस क्रामर जो टैंथ और ट्वैल्थ के बच्चों के लिए हैं पेपर से पहले सोट की तैयारी वीडियो को सुरू से लेकर अंतक दे स्पीच अब इसमें पहला नियम है यदि वाक्य में सैड हो तो यह कहीं में बदल जाएगा टोल्ड इस पर बनाते हैं जैसे राम सैड टू मी कोमा इंवर्टिड कोमा वी डू नोट प्ले गेम अब यह सैड टू जो है टोल्ड मां बतल जाएगा राम टोल्ड और मी और इसकी जगा डैट आजाएगा कोमा इंवर्टिड कोमा और यह वी जो फर्ष्ट परसन है राम के अनुसार बदल जाएगा तो यहां क्या आजाएगा ही और डू का हो जाएगा डिद नोट प्ले गेम सेकिन अब राम सैड टू हर कोमा लगा के इंवर्टिड कोमा जैसे आए गया डू यू लव बात मां क्वेस्चन वार किये अब यह सैड टू आपका जो है टोल्ड में नहीं आसकड में बदला क्योंकि सिंगल इंटरोगेटिव वाक्य हैं तो यह हो जाएगा राम आसकड हर और यहां लग जाएगा इप या वैतर में से एक अब यू यू जो है सैकिन परसन है किसके अनुसार बदल लगा हर के अनुसार बदल लगा तो यहां क्या हो जाएगा सी कोमा इंवर्टिड कोमा यह आ जाएगा वेयर कि डिट आई प्ले बाद में क्वेस्चन मार्क तो यह सैड है खाली और यहां पर वेयर दिया हुआ है डबल इंटरोगेटिव है तो यह आसकड में बदल जाएगा हरी आसकड और यहां पर ना इपाएगा ना वैतर सिरफ जो क्वेस्चन वर्ड जो दिया हुआ है वाक्य में वही जूगा तो रखना पड़ेगा वेयर अब यह आई परसन है तो यह हरी के अनुसार बदल लगा तो क्या आ जाएगा वेयर ही प्ले का हैड के साब से तो यह हो जाएगा हैड प्ले इसमा कौन सा नियम है क्योंकि जब व हो और रिपोर्टिड स्पीच में पास्ट इंडेफिनिट में हो तो वह पास्ट परफेक्ट में बदल जाएगा तो हरी आस्कड वेयर ही हैड प्लेट डियर स्टुटेंट नेक्स्ट वीडियो तुमारो आएगी आगेगी ठैंक्स हो के साथ हो फिलाल आज की उड़ों में स्टुडियो में नेक्स्ट टोपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद जय हैं जय पाराज जय वात लिए